क्या आपको कभी किसी मधुमक्खी यानी बी ने काटा है? अगर हाँ तो आपको तब बहुत दर्द हुआ होगा, इसलिए आपने ये भी सोचा होगा कि बीज का इस दुनिया में क्या काम। लेकिन ऐसा नहीं है। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक बार कहा था कि if the bees disappeared off the surface of the globe then man would have only four years left to live. आखिर बीज में ऐसा क्या है कि ह्यूमंस बीज के बिना चार साल भी नहीं जी सकते? आप लोग ये तो जानते ही होंगे कि इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए कई सारे एस्पेक्ट्स होते हैं, जिसमें से सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट होता है फूड चेन। फूड चेन का फर्स्ट लेवल मतलब वो जिससे फूड चेन शुरू होती है, वो होते हैं प्लांट्स। और जिस प्रोसेस से प्लांट्स रिप्रोड्यूस करते हैं मतलब पॉलिनेशन, उसमें सबसे बड़ी हिस्सेदार होती है बीज़। और अगर बीज़ ख़त्म हो गई तो पॉलिनेशन का प्रोसेस एक्सट्रीमली अफेक्ट हो जाएगा, क्योंकि बीज़ पोलन ग्रेन्स को एक प्लांट से दूसरे प्लांट तक ट्रांसफ़र करते हैं। और रिप्रोडक्शन ना होने की वजह से क्रॉप प्रोडक्शन बहुत कम हो जाएगा, जिससे दुनिया में फूड स्केर्सिटी हो जाएगी। साथ में रिवर्स और दूसरे वाटर सोर्सेज भी सूखने लगेंगे और इकोसिस्टम पर भी अफेक्ट पड़ेगा, जिससे ह्यूमंस अगले चार साल तक तो ज़िंदा रह पाएंगे, लेकिन उसके बाद पानी और खाने की कमी से ह्यूमंस भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। इसलिए अगर मैनकाइंड को ज़िंदा रखना है तो हनी बीज़ को भी ज़िंदा रखना पड़ेगा। और बीज से हमें सिर्फ एक फ़ायदा भी नहीं होता, बल्कि कई और फ़ायदे भी होते हैं, जैसे कि हमें बीज से हनी मिलती है जो हमारे डे टू डे लाइफ में काम आती है, और उसके कई मेडिसिनल इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। मतलब हमें नेचर को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए।